नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel learn with Apurve पे। जैसा कि आप सबको पता है कि CTET दिसंबर 2021 का जो पेपर हुआ है दिसंबर लास्ट में और जनवरी फर्स्ट में, ठीक है, <clears throat> उसकी आंसर की आ चुकी है, ठीक। और मैंने अभी फेसबुक खोला तो बहुत सारे पोस्ट दिख रहे थे कि मेरा इतना आ रहा था, मेरा अब इतना कम हो गया, CTET ने उत्तर की मतलब आंसर की काफ़ी गलत दी है। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वो लोग सही से मिला नहीं पा रहे हैं। मैं अपने पहले आपको पोस्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए पोस्ट पहला सीडीपी में सिर्फ दस ही सही हो रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? पिछली बार मेरे अट्ठाईस प्रश्न सही थे, hash tag C TET answer key scam, कुछ इस तरह के पोस्ट चल रहे हैं फेसबुक पे। मेरे सीडीपी में ट्वेंटी फाइव प्लस सही थे, अब तो मैच ही नहीं हो रहा है आंसर की से एक भी। CTET उत्तर कुंजी मिर्च का धुआंरा करके बनाई गई है, पूरे देश के छात्र फेल दिख रहे हैं, दस परसेंट भी रिजल्ट संभव नहीं दिख रहा है। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये लोग को आइडिया ही नहीं है कि आंसर की मिलाना कैसे है, ठीक है। आप जैसे ही आंसर की के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आंसर की वाले पोस्ट पेज पे आगे बढ़ते हैं ना, तो आपको सबसे पहले ये लिखा हुआ मिलता है। मैं मैंने सोचा कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो मैं गया आंसर की वाले पेज पे, तो वहाँ पे सबसे पहले आपको यही दिखाई दे रहा है कि CTET की वेबसाइट पर CTET दिसंबर 2021 की उपलब्ध उत्तर कुंजियाँ वेबसाइट पर CTET दिसंबर 21 क्वेश्चन पेपर्स लिंक पर उपलब्ध मुख्य प्रश्न पत्रों के अनुसार है। इसका मतलब ये है कि जो आपने पेपर दिया है, आपकी जो रिस्पांस रिस्पांस सीट आई होगी, क्वेश्चन पेपर आया है जिसमें आपका रिस्पांस दिया गया है, ज़रूरी नहीं है कि जो CTET ने पेपर अपलोड किया है उससे आपका सीक्वेंस मैच कर रहा हो, ठीक है। तो आपको जो आंसर मिलाना है, CTET का जो क्वेश्चन पेपर अपलोड किया गया है उस पर आप जब जाएंगे तो डेट डालेंगे, पेपर सेलेक्ट करेंगे तो सिर्फ एक क्वेश्चन पेपर आता है, वो मेन क्वेश्चन पेपर वही है, कोई उस पर सेट वाइज नहीं दिया हुआ है, ठीक है। और ना ही आपका सेट वाइज आंसर की आई है। जो CTET ने क्वेश्चन पेपर अपलोड किया हुआ है, आपका जिस डेट को एग्ज़ाम था उस डेट का आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करिए और उससे आंसर की जब आप मिलाएंगे उसमें देखिए कि किसका कौन सा सही है, फिर उसके बाद उसको आप अपने रिस्पांस की से मिलाइएगा, तब जाके आप सही से जान पाएंगे कि कौन से प्रश्न का कौन सा उत्तर है। इसने जो आंसर की दिया है, जो जो इसने क्वेश्चन पेपर अपलोड किया है मेन, उसके अनुसार दिया है, ना कि आपने जो रिस्पांस की आपके पास जो है उसके हिसाब से नहीं दिया है, ठीक है। तो आपका जो क्वेश्चन पेपर था उसका सीक्वेंस और जो CTET ने क्वेश्चन पेपर अपलोड किया है, ठीक है, हर डेट का सिर्फ एक क्वेश्चन पेपर इसने दिया है, तो सीक्वेंस अलग-अलग हो सकता है, इस वजह से आपका उत्तर जो है मैच नहीं कर रहा है। आप सबसे पहले क्या करेंगे, अपने डेट का CTET दिसंबर क्वेश्चन पेपर पे जाके अपने डेट का क्वेश्चन पेपर लोड करेंगे और ये जो आंसर की आई है उस क्वेश्चन पेपर से मिलाएंगे, उससे आपको पता चलेगा कि कौन सा उत्तर कौन किसमें सही रहेगा और फिर उससे आप अपना जो रिस्पॉन्स सीट आई है उससे मिलान करेंगे, तब जाके सही से आप जान पाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि आंसर की में कोई गलती है, आप मिलाने में ही गलती कर रहे हैं। आप सही से ये जो लिखा हो लिखी होती हैं चीज़ें, इसको आपको सही से पढ़ना चाहिए। तो अब आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको क्या करना है। तो आप इस हिसाब से मिलाइए। सबसे पहले क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करेंगे, फिर उस क्वेश्चन पेपर को आंसर की से मिलाएंगे और उसमें फिर आप देखेंगे आपने क्या क्या लगाया था, तब आपको सही से पता चल जाएगा आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी मिलती रहे। धन्यवाद।